तो दोस्तों मान लीजिए आप किसी इमरजेंसी में पड़े हो और आपका aadhar card मिल नहीं रहा हो, आपका aadhar card कहीं खो गया है, तो दोस्तों आपके सामने बस एक ही रास्ता बचा हुआ है कि आप अपने aadhar card को कहीं से दोबारा डाउनलोड करें। आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपका समस्या बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से दो मिनट के अंदर अपना ओरिजिनल aadhar card kaise download karen. बस इस वीडियो को आप पूरा देखिए, मैंने इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बहुत ही आसानी से बताया है। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट दोस्तों, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में आना है। उसके बाद उसमें क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद उसमें U I D A I लिख करके सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे aadhar card का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। गेट आधार का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड आधार यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। डाउनलोड आधार के ऊपर क्लिक कर देंगे। डाउनलोड आधार के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आने के बाद आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसका यूज करके आप अपना aadhar card दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहला आधार नंबर, दूसरा enrollment id, तीसरा वर्चुअल आईडी नंबर। तो दोस्तों यहाँ पे हम अपना आधार नंबर का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आधार नंबर, उसके बाद सेम टू सेम कैप्चा डालने के बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा। आधार नंबर और सेम टू सेम कैप्चा डालने के बाद यहाँ पर अब हम सेंड ओटीपी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे हम वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे हमारे सामने कंग्रेचुलेसन का जो पॉपअप है ओपन होके आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमारा aadhar card download हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे उसको ओपन करने के लिए एक पासवर्ड दिया जाएगा, जो कि आपके नाम का पहला चार अक्षर कैपिटल लेटर में, उसके बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको डालेंगे तो आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे दिया गया है। थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद डाउनलोड पे आएंगे। डाउनलोड पे आने के बाद यहाँ पे आपको सबसे ऊपर ई आधार के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही अपने पासवर्ड डाल के, जैसे अपने नेम का पहला चार अक्षर, उसके बाद अपना डीओबी डालेंगे। तो दोस्तों जैसे ही पासवर्ड डालेंगे आपका aadhar card आपके मोबाइल फ़ोन में ओपन हो जाएगा। चाहे तो आप इसको इसी तरह से यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको प्रिंट आउट निकलवा करके आप यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।